नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुछ क्वालिटी स्टॉक्स के बारे में जिसमें आप लोग तत्काल एंट्री बना सकते हैं और कुछ स्टॉक्स के बारे में हम लोग देखेंगे कि उसमें क्या हम लोग को आगे कोर्स ऑफ एक्शन रखना है। तो सबसे पहला स्टॉक जिसमें आज हम लोग को एट परसेंट का बड़ा तेजी देखने को मिल रहा है, ई कॉमर्स की एक शानदार कंपनी INDIAMART की हम लोग बात कर रहे हैं। एक बहुत ही डेट फ्री स्टॉक है। इसमें हम लोग देख रहे थे बड़ा गिरावट होते हुए दिख रहा था और INDIAMART में प्राइस दोस्तों 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चला था, कि बहुत ही अच्छा रिटर्न निकाल करके दिया था और 9000 के ऊपर के प्राइस को क्रॉस कर जाता है। उसके बाद बड़ा हम लोग को सेलिंग एफ I का मार्केट में देखने को मिलता है। इसी क्रम में INDIAMART में भी बड़ा हम लोग को गिरावट होते हुए दिख रहा है और करीब 4500 के प्राइस पे आ चुका है। तो करीब 50 परसेंट से ज़्यादा हम लोग को फॉल INDIAMART में होते हुए दिख रहा है। पहले ओवर वैल्यूड स्टॉक हो चुका था, तो प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी हाई जा चुका था। उसके बाद बड़ा सेलिंग के कारण हम लोग को प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी मैनेजेबल अब अंडर वैल्यूड की श्रेणी तक पहुंच रहा है INDIAMART की अगर हम लोग बात करें तो। तो फिलहाल की बात करते हैं तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा है। पहले अपने मेथड को एक बार फिर से डिस्कस कर लेते हैं। एक 200 डेज के मूविंग एवरेज को यूज़ करते हैं जो कि आपको पिंक लाइन शो कर रहा होगा। दूसरा हम लोग 20 का मूविंग एवरेज यूज करते हैं, दोनों सिंपल मूविंग एवरेजेस है जो कि आपको ब्लू लाइन शो कर रहा होगा। और तीसरा इंडिकेटर हम लोग पिवट पॉइंट या पिवट लाइन भी यूज़ करते हैं जो कि आपको सपोर्ट या रेजिस्टेंस बताता है। तो हम लोग बाई करना कब पसंद कर रहे हैं दोस्तों, जब पहला एंट्री हम लोग लेते हैं, जब प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में चले तो हम लोग क्या करते हैं, फर्स्ट एंट्री बनाना पसंद करते हैं, क्योंकि हम लोग को यहाँ से पता नहीं है कि यहाँ से प्राइस ऊपर जाएगा कि नीचे आएगा। अगर नीचे फॉल होता है तो जिस पिवट पे जहाँ भी सपोर्ट लेगा ज़्यादा वहाँ पे और भी क्वांटिटी को हम लोग एवरेज करते हैं। तो INDIAMART में हम लोग देख रहे थे कोई पिवट पे ज़्यादा सपोर्ट हम लोग को दिखा नहीं, लगातार हम लोग को फॉल होते हुए दिख रहा था। उसके बाद बहुत ही दिनों तक हम लोग को साइडवेज मोमेंटम देखने को मिला था और इस बार जब ब्रेकआउट हुआ था एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल के बाद, उसके बाद हम लोग एंट्री लेने के लिए बोले थे INDIAMART में। उसके बाद भी हम लोग को साइडवेज मोमेंटम ही INDIAMART में चलते हुए दिख रहा है बहुत ही दिनों से। तो हम लोग अभी फ़िलहाल की बात करते हैं तो इस लेवल पे पहले भी सपोर्ट था और इस लेवल पे आज भी हम लोग को सपोर्ट लेते हुए दिखा। करीब एट परसेंट का बड़ा ग्रीन कैंडल हम लोग को INDIAMART में बनते हुए दिखा। तो इसी कैंडल में आप लोग को कुछ बाई करके चलना चाहिए था। पिवट के भी ऊपर क्लोजिंग दिया है और ट्वेंटी के मूविंग एवरेज के ऊपर भी क्लोजिंग हम लोग को आज INDIAMART में देखने को मिला। तो इसी कैंडल में आपको बाई करना चाहिए था। अभी तक अगर बाई नहीं किए हैं तो थोड़ा बहुत वेट कर सकते हैं, एक आध दो परसेंट का और भी ग्रीन कैंडल आपको दिखता है तब बाई करके चल सकते हैं। ज़्यादा क्वांटिटी में अभी INDIAMART बाई करने का समय नहीं है क्योंकि यहाँ पे फिर से रेजिस्टेंस आपको मिलेगा करीब 4831 के लेवल्स पे। तो 4831 के लेवल के ऊपर हम लोग को ब्रेकआउट देते हुए दिखेगा तब हम लोग को बड़ा मोमेंटम ऊपर की तरफ देखने को मिलेगा और फिर प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में भी जा सकता है और फिर 20 का मूविंग एवरेज ऊपर की तरफ इंक्लाइंड हो जाएगा, तब हम लोग को मोमेंटम ऊपर की तरफ देखने को मिलेगा। ऑलरेडी बहुत ही फॉल हो चुका है INDIAMART, एक क्वालिटी स्टॉक है तो इसको आपको जरूर से पोर्टफोलियो में शामिल करने का सोचना चाहिए।
और अगला स्टॉक की बात करेंगे Muthoot Finance के बारे में। आज क्वार्टरली रिजल्ट हम लोग को जारी होते हुए दिखा है। इसके बाद से हम लोग को बड़ा फॉल होते हुए दिखा क्योंकि क्वार्टरली रिजल्ट थोड़ा सबड्यूड रहा है Muthoot Finance का। Muthoot Finance की बात करें तो मार्केट लीडर है गोल्ड लोन प्रोवाइड करने में। और सेल्स की अगर हम लोग बात करते हैं तो पिछले साल करीब 2824 करोड़ का हम लोग को सेल्स देखने को मिला था Muthoot Finance में, जो कि इस साल घट के हो चुका है 2670 करोड़। तो हम लोग को थोड़ा बहुत गिरावट देखते हुए बन रहा है सेल्स में। और वहीं अगर नेट प्रॉफिट की भी बात करें तो 996 करोड़ का रहा था पिछले साल, जो कि इस साल हम लोग को घट के मार्च 2022 के क्वार्टर में 960 करोड़ का हो चुका है। तो बोथ सेल्स और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में हम लोग को गिरावट होते हुए दिख रहा है। लेकिन Muthoot Finance दोस्तों एक कंसिस्टेंट कंपाउंडर स्टॉक रहा है। लास्ट थ्री इयर्स की बात करें तो 20 परसेंट का शानदार रिटर्न निकाल करके दिया है। लास्ट फाइव इयर्स की बात करें तो 22 परसेंट के सी रिटर्न हम लोग को निकाल करके दिया है। और लास्ट टेन इयर्स की बात करें तो 25 परसेंट का शानदार रिटर्न हम लोग को निकाल करके दिया है। वहीं अगर आरओई की बात करें रिटर्न ऑन इक्विटी की, तो लास्ट थ्री इयर्स में 26 परसेंट का है और लास्ट फाइव इयर्स की बात करें तो 25 परसेंट का, लास्ट टेन इयर्स की बात करें तो 24 परसेंट का। तो हम लोग 15 परसेंट आर को बहुत ही अच्छा मानते हैं, इससे एबव हम लोग को और भी अच्छा है। Muthoot Finance एक कंसिस्टेंट कंपाउंडर स्टॉक भी रहा है और शानदार रिटर्न ऑन इक्विटी निकाल करके हम लोग को दिया है। और शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो Muthoot Finance में प्रमोटर्स के पास करीब 73.37 परसेंट का बहुत ही बड़ा स्टेक है। एफ की बात करें तो एफ ने पिछले कुछ क्वार्टर में लगातार सेलिंग किया है और अभी फिलहाल एफ के पास 12.13 परसेंट का स्टेक है। पिछले क्वार्टर की तुलना में एफ ने स्टेक कम किया है। अगर वहीं डी की बात करें तो इस क्वार्टर में डी ने कुछ स्टेक बढ़ाया है, 8.48 परसेंट से बढ़ा के 9.67 परसेंट का कर लिया है। और पब्लिक की बात करें बहुत ही कम होल्डिंग पब्लिक के पास है, 4.83 परसेंट का होल्डिंग पब्लिक के पास है। तो 20 परसेंट से अब holding F I I D I के पास है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा शेयर होल्डिंग फ्री नहीं है, प्रमोटर्स के पास बहुत ही बड़ा स्टेक है। उस नज़र से हम देखें तो F I I D I का होल्डिंग भी बहुत ही अच्छा है। और Muthoot Finance में भी हम लोग देख रहे थे दोस्तों, लगातार हम लोग को गिरावट होते हुए दिख रहा था। प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा था। उसके बाद हम लोग बात किए एफ आई का सेलिंग आता है और बड़ा फॉल होते हुए दिख रहा है। इस पिवट पे रेजिस्टेंस लेने के बाद लगातार हम लोग को सेलिंग देखने को मिला Muthoot Finance में और बड़ा फॉल होते हुए दिखा। फिलहाल की बात करते हैं तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा है और इस पिवट लाइन पे आज हम लोग को हैमर कैंडल भी दिखता है, बहुत ही बड़ा हैमर कैंडल हम लोग को दिखता है। तो इस पिवट लाइन पे अगर कुछ बाई करना था तो आप लोग आज ही बाई कर सकते थे। अगर अभी भी Muthoot Finance में अगर ऊपर के प्राइस पे भी फंसे हुए हैं, कुछ एवरेज करना है, कुछ क्वांटिटी बाई करके चलना है, तो बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी अगर एक दो परसेंट का भी आपको ग्रीन कैंडल दिखता है तो आप लोग एवरेज कर सकते हैं। 1023 का पिवट है नीचे, तो यहाँ पे ज़रूर से बाई कर सकते हैं। उसके बाद भी यहाँ से एनालिसिस गलत साबित होता है और भी प्राइस अगर नीचे आता है तो नीचे का पिवट देखेंगे और भी अपना क्वांटिटी को ऐड ऑन करेंगे। ऐसा नहीं कि यहाँ पे हम लोग बाई करेंगे और यहाँ से प्राइस ऊपर जाने लगेगा, ऐसा कभी-कभी होता है और कभी-कभी प्राइस नीचे भी आता है। दोनों पॉसिबिलिटी के लिए हम लोग को तैयार रहना चाहिए, इसलिए हम लोग को ऑलवेज कैश होल्ड करके रखना है।
और हम लोग अभी फिलहाल की बात करते हैं तो 20 का मूविंग एवरेज नीचे की तरफ इंक्लाइंड है, इसलिए स्मॉल क्वांटिटी में ही हम लोग को Muthoot Finance में बाई करके चलना है। और नेक्स्ट क्वालिटी स्टॉक की बात करेंगे जिसने बहुत ही अच्छा रिटर्न पिछले एक डेढ़ साल में निकाल करके दिया है। Dixon टेक्नोलॉजी की हम लोग बात कर रहे हैं, एलईडी टीवी वगैरह बनाता है बहुत सारे कंपनीज के लिए। तो इसमें भी हम लोग देख रहे थे प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा था और यहाँ पे ट्रायंगल पैटर्न था। तो हम लोग ट्रायंगल पैटर्न के बारे में जानते हैं कि जिधर भी ब्रेकआउट होता है दोस्तों बहुत ही पावरफुल मोमेंटम होता है। तो Dixon में भी नीचे की तरफ हम लोग को ब्रेकआउट देखने को मिला और बड़ा फॉल होते हुए हम लोग को Dixon में दिखता है। और एक बार फिर हम लोग को ट्रायंगल पैटर्न प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के नीचे था तब हम लोग को दिखता है। उसके बाद फिर से हम लोग को ब्रेकआउट Dixon में नीचे की तरफ होते हुए दिखता है। और फिलहाल की बात करें तो प्राइस 3316 के पिवट पे चल रहा है। तो यहाँ पे हम लोग फर्स्ट एंट्री लेने के लिए बोलते हैं 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में। अगर आप लोग बाई किए होंगे तो थोड़ा बहुत निगेटिव चल रहा होगा, फिर से आप लोग एवरेज कर सकते हैं। आज हम लोग को इन्वर्टेड हैमर कैंडल दिखा, इसलिए हम लोग कोई एंट्री आज एक्टिवेटेड नहीं था Dixon में। तो थोड़ा बहुत एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल का आप लोग वेट कर सकते हैं। इस लेवल पे आप लोग बाई कर सकते थे। पहले यहाँ पर बढ़िया हम लोग को हैमर कैंडल दिखा और उसके बाद बड़ा सा ग्रीन कैंडल। यही पैटर्न हम लोग बाई करने के लिए खोजते हैं अगर बहुत ही ज़्यादा सीवियर डाउन ट्रेंड है तो। तो एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल अगर 2-3% का इस पिवट पे बनते हुए आपको दिखता है तो Dixon टेक्नोलॉजी में ज़रूर से बाई करके चलना है। इसके बाद से भी इस पिवट पे हम लोग को और भी फॉल अगर नीचे की तरफ देखने को मिलता है तो बड़ा फॉल एक्सपेक्टेड है Dixon में, इसलिए स्मॉल क्वांटिटी में ही बाई करके चलना है। क्वालिटी स्टॉक है तो जितना हो सके उतना हम लोग को एकुमुलेट करना है लॉन्ग टर्म के लिए। और अगला स्टॉक जिसमें हम लोग को बाई करके चलना चाहिए RouteMobile की हम लोग बात कर रहे हैं। लगातार हम लोग पिछले कुछ वीडियोस में बात की है RouteMobile का प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा था। उसके बाद हम लोग को लगातार सेलिंग RouteMobile में देखने को मिल रहा था। एफ I I ज़रूर इसमें स्टिक बढ़ाए हैं, लेकिन हम लोग को तभी भी RouteMobile में बड़ा हम लोग को गिरावट देखने को मिल रहा है। तो फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा था और लगातार हम लोग को गिरावट होते हुए दिख रहा था। तो पिछले दिन हम लोग को हैमर कैंडल दिखा, उसके बाद एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल। तो आज ही हम लोग को RouteMobile को बाई करके चलना चाहिए था, क्योंकि प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज और 20 के मूविंग एवरेज तीनों के नीचे चल रहा है। तो यहाँ पे हम लोग को बाइंग देखने को मिल सकता है। ऊपर के हम लोग को लेवल्स पे हम लोग को सेलिंग देखने को मिलता है। जब प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चले तो सेलिंग दिखता है और बहुत ही नीचे चले तो F I I D I का बाइंग भी हम लोग को देखने को मिल सकता है। तो इसलिए RouteMobile में इस लेवल पे जरूर से बाई करना है। तो RouteMobile में दोस्तों अगर ऊपर के प्राइस पे भी फंसे हुए हैं तो इस लेवल पे जरूर से एवरेज कर लें और फिर से यहाँ से और भी अगर फॉल होते हुए दिखेगा तो और भी हम लोग नीचे के पिवट पे जहाँ सपोर्ट लेगा वहाँ पे हम लोग RouteMobile में बाई करेंगे। लेकिन यहाँ पे कुछ क्वांटिटी हम लोग को बाई करके चलना चाहिए क्योंकि अच्छा हम लोग को सपोर्ट देखने को मिल रहा है RouteMobile में। रूट और अगला स्टॉक जिसमें हम लोग को बाई करके चलना चाहिए दोस्तों वो है JUBLEFOOD की हम लोग बात करें। एक कंसिस्टेंट कंपाउंडर स्टॉक रहा है JUBLEFOOD पास्ट में। हम लोग बात करें तो डोमिनोज पिज्जा का फ्रेंचाइज चलाता है JUBLEFOOD और प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चला था। उसके बाद एफ I I D S का हम लोग को लगातार सेलिंग देखने को मिला JUBLEFOOD में। और फिलहाल की बात करते हैं तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा था। तो इस लेवल पे हम लोग बात करते हैं 20 के मूविंग एवरेज के ऊपर आज हम लोग को क्लोजिंग देते हुए दिखा। तो इसी कैंडल में आप लोग को बाई करके चलना चाहिए था। टेलीग्राम ग्रुप में भी अपडेट की कि JUBLEFOOD को आप लोग बाई कर सकते हैं। तो इस कैंडल में अगर बाई किए होंगे तो अच्छा एंट्री आप लोग को मिल सकता है। और यहाँ से कोई गारंटीड नहीं है दोस्तों कि प्राइस ऊपर ही जाएगा, लेकिन अपने मेथड पे हम लोग को अडिग रहना है। जैसे हम लोग मेथड सीखे हैं कि जब प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चले तो हम लोग को ज़्यादा क्वांटिटी में बाई करके चलना चाहिए। और यहाँ पे हम लोग को ज़्यादा बड़ा तो नहीं, लेकिन स्मॉल हम लोग को डब्लू पैटर्न जैसा भी दिख रहा है। तो अगर ऊपर की तरफ मोमेंटम दिखेगा तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज तक भी जा सकता है। तो स्मॉल क्वांटिटी में ही बाई करना है JUBLEFOOD में भी, अभी ज़्यादा क्वांटिटी में बाई करने का समय नहीं है। निफ्टी थोड़ा स्टेबल नहीं है, डायरेक्शन क्लियर नहीं है, इसलिए स्मॉल क्वांटिटी में ही बाई करके चलना है दोस्तों। और एसआईपी मोड से ही इन्वेस्टमेंट करना है, ज़्यादा डाउन ट्रेंड में हम लोग को एवरेजिंग नहीं करना है। तो होप आप लोग को वीडियो अच्छा लगता होगा। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और।